नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। तो दोस्तों हम आंसर की लेके आए हैं और बहुत ही अच्छे से डिस्कशन होने वाला है Environment and Ecology के क्वेश्चंस का। तो आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज हम सेट ए के अनुसार क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो नीचे दोस्तों एक लिंक भी मैंने दे दिया है, यहाँ पर सारे आंसर की भी जल्दी अपलोड हो जाएंगे, तो वहां पर आप जाके आंसर की चेक एक बार कर सकते हैं। दोस्तों मेरा नाम kinjal choudhary है, आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त बर्बाद किए जल्दी से आज की डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो I hope आपको पूरा क्लियर क्वेश्चन दिख रहा है। Question number 16, set A, R two code of practices. तो दोस्तों R two code of practices अगर आप देखें तो answer is A, environmentally responsible practice in electronics recycling industry. तो आप देख सकते हैं सीरी के साइट पे आपको are to के बारे में बहुत डेप्थ में मिल जाएगा कि कैसे इलेक्ट्रॉनिक्स रिसाइकलिंग में एनवायरमेंटल प्रैक्टिसेस को ensure. B question number 18 with was with respect to furnace oil. तो दोस्तों जहां तक बात है फर्नेस ऑयल की, तो ये one of the cheapest fuel होता है जो कि इंडस्ट्रियल यूज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये बाई प्रोडक्ट है पेट्रोलियम रिफाइनरी का। तो स्टेटमेंट 1 सही है। क्या सम इंडस्ट्री इसको पावर जनरेशन के लिए यूज करते हैं? बिल्कुल करते हैं। क्या ये सल्फर एमिशन करता है? तो ये इंडियन ऑयल की साइट है, उन्होंने अपने कुछ आप देखें तो फर्नेस ऑयल की खूबी बताई है, तो उसमें सल्फर कंटेंट पर काफी ज्यादा उन्होंने भी प्रकाश डाला है। तो हाँ, सल्फर एमिशन एनवायरमेंट में फर्नेस ऑयल से होती है। क्वेश्चन नंबर 19, ब्लू कार्बन। देखिए दोस्तों आपको already as it is Pathfinder में ही कवर किया हुआ है, तो आप जाके देख सकते हैं। प्रॉफिटेबल मैनग्रोव जब पढ़ेंगे तो मैंने बताया है blue carbon, carbon stored in coastal and marine ecosystem. तो carbon captured by oceans and coastal ecosystems को क्या कहेंगे? Blue carbon. नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें, it was question number 20। तो इसमें अगर आप देखें तो पूछा जा रहा है कि इनमें से क्या सरफेस पर अपने आप नेचर में पाया जाया जा सकता है विदाउट सॉइल उगते हुए। तो आपको मैंने प्राइमरी सक्सेशन पढ़ाया है Pathfinder में ही, तो आपको आंसर मिल जाएगा। उसमें मैंने बड़े बड़े शब्दों में पढ़ाया है कि भाई लाइकन एंड मॉस, ये देखिए लाइकन एंड मॉस, ये कैपेबल हैं, ये बिना सॉइल के ग्रो हो सकते हैं, बेयर रॉक को ही ये कॉलोनाइज कर लेते हैं। तो प्राइमरी सक्सेशन के दौरान आपको पढ़ाया है, answer is C, 2 and 3 only. Next question number 21 था was with respect to mosquito repellent. Mosquito repellent बनाने में किसका उपयोग किया जाता है? तो answer is C, lemon grass. Lemon grass में दोस्तों साइट्रोनेला ऑयल होता है, उसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है और ये एक्सेलेंट मॉस्किटो रिपेलेंट का काम करता है। क्वेश्चन नंबर 22 दोस्तों ये था with respect to food chain. तो इनमें से प्राइमरी प्रोड्यूसर ओशंस में कौन से होते हैं? तो ये देखिए आपको बताया है फूड चेन जब पढ़ाया है Pathfinder में, ये देख सकते हैं phytoplanktons are the primary producers in the oceans. Phytoplanktons क्या क्या है? तो इसमें मैंने बार बार कहा था, इतने सारे आपको नाम दिए, लेकिन आपको कहा डायटम याद रखिए, साइनोबैक्टीरिया याद रखिए, ये दोनों तो आपको याद रखने ही रखने हैं। देखिए UPSC ने भी आपसे वही पूछ दिया। तो मुझे उसी टाइम लग रहा था यही ऑप्शन बनेगा, तो आपके सामने ये ऑप्शन बनता हुआ दिख रहा है। बाकी फॉर्मेनिफेरा, कॉपीपोड्स अगर आप देखें तो ये सब प्राइमरी प्रोड्यूसर नहीं है एक्वेटिक इकोसिस्टम में, तो मरीन इकोसिस्टम में भी ये नहीं है। तो ये एज इट इज क्वेश्चन जो आपको पढ़ाया है, आप देख सकते हैं कितना पावरफुल लेक्चर है वो। वैसे ही देखिए दोस्तों, नेक्स्ट सवाल था इनमें से कौन सा जानवर है जो कि प्रेडेटर से बचने के लिए खुद को रोल अप कर लेता है और इस प्रकार से प्रोटेक्ट करता है। तो दोस्तों वो हेजॉग एंड पैंगोलिन है। बाकी मार्मोट क्या है आपको मैंने फोटो दिखा के पढ़ाया है, मार्मोट भी और हेजॉग एंड पैंगोलिन भी जब एनिमल्स पढ़ रहे हैं उस वक्त आपको मैंने पैंगोलिन पढ़ाया है, फोटो भी दिखाई है इस प्रकार से रोल अप होते हुए। तो ये आप कह सकते हैं आधा अधूरा कवर्ड था। बाकी आप डेली अखबार पढ़ रहे हैं तो आपको मार्मोट भी मैंने पढ़ाया है। तो आंसर इसमें अगर हम देखें तो answer is 1 and 3, hedgehog and pangolin. 23 का आंसर इज बी। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन नंबर 24, New York declaration on forest. तो न्यूयॉर्क डिक्लेरेशन ऑन फॉरेस्ट अगर आंसर देखें तो आंसर इज ए, 1, 2 एंड 4। तो 2014 यूएन क्लाइमेट समिट में निकली थी, सही बात है। बाकी इसमें एक, एक टाइमलाइन बताया गया है जब फॉरेस्ट लॉस को एंड करना है, सही बात है। गोल 1 अगर आप देखें New York declaration on forest का यही है कि हाफ कर देना है फॉरेस्ट लॉस का rate by 2020 and by 2030 natural forest loss को एंड कर देना है। तो स्टेटमेंट 2 भी सही हो जाता है। क्या ये लीगली बाइंडिंग है? बिल्कुल नहीं, ये नॉन बाइंडिंग वॉलेंटरी है। तो स्टेटमेंट 3 गलत हो जाता है। इसको governments, big companies, indigenous community ने इंडोर्स किया है, सही बात है। 150 गवर्नमेंट्स, कंपनीज, इंडिजिनस पीपल, एनजीओज सबने इंडोर्स किया है। क्या इंडिया इसकी सिग्नेटरी है? इंडिया तो सिग्नेटरी इसकी नहीं है। आप देख सकते हैं E F G H I, Indonesia ही एकमात्र कंट्री है आई से, बाकी सब आप देखें तो इंडिया इसकी सिग्नेटरी नहीं है। तो 5 गलत हो गया और 3 गलत हो गया, तो answer is A, 1, 2 and 4। Question number 25, magnetite particles neuro neurodegenerative disorder के लिए जिम्मेदार हैं। तो क्या सोर्स है इन मैग्नेटाइट पार्टिकल्स का? तो दोस्तों सबसे बड़ा सोर्स बताया जा रहा है ब्रेक्स ऑफ मोटर व्हीकल्स। जब ब्रेक लगता है तो उस वक्त ये मैग्नेटाइट पार्टिकल एयर में एमिट होते हैं, तो ब्रेक्स ऑफ मोटर व्हीकल है। डीजल एंड पेट्रोल इंजन्स भी रिलीज करते हैं तो वो भी है। बाकी पावर प्लांट्स में भी अगर आप देखें तो उसमें भी यूज ऑफ कोल से भी कुछ मैग्नेटाइट पार्टिकल, स्पेशली जो डस्ट होता है, कोल ऐश होता है, उससे निकलता हुआ मिलता है। तो 1, 2 एंड 4 इज द आंसर। बाकी माइक्रोवेव स्टोव, टेलीफोन लाइन, ये आंसर नहीं होगा। Answer is B.
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों 26, इनमें से कौन सा फी-, फिल्टर फीडर है? तो याद है दोस्तों आपको ऑस्मोट्रॉफ पढ़ाया है, फिल्टर फीडर तो नहीं बोला लेकिन मैंने हिंदी में बोला ये छन्नी की तरह समझिए, पानी जब मूव कर रही है तो छन्नी की तरह पानी से न्यूट्रिशन खींच लेते हैं, जैसे छन्नी छान देगी उस प्रकार से ये छन्नी, छन्नी न्यूट्रिशन को खींच लेती है, तो फिल्टर कर देती है, ये शब्द मैंने कहा था। तो वही ऑस्मोट्रॉफ की बात हो रही है। और उस वक्त आपको बताया है मोलस्क, ब्रैकियोपॉड्स लाइक बाइवॉल्व्स क्या है ये सब के सब आप अगर देखें तो फिल्टर फीडर हैं। तो 26 का answer is C, oyster is a filter feeder. Question number 27, इनमें से कौन सा वो बायोजियोकेमिकल साइकिल है जिसमें withering of rock main source है न्यूट्रिएंट का रिलीज होने का Environment में? तो आपको फॉस्फोरस साइकिल पढ़ाया है, answer is C, phosphorus cycle. वैसे तो सल्फर साइकिल भी सेडिमेंट्री साइकिल है, लेकिन इन दोनों में यहां पर पूछा गया है कि मेन रोल अगर आप देखें न्यूट्रिशन का विदरिंग से ही आ रहा है, तो मेन स्टोरेज ऑफ फॉस्फोरस क्या है? अर्थ क्रस्ट है, और फॉस्फोरस एक सेंट्रल रोल प्ले करता है न्यूट्रिशन के रिलीज में। तो large amounts as mineral in phosphate rocks phosphorus emit release करता है। तो answer is C, phosphorus cycle. Sulphur भी एक सेडिमेंट्री साइकिल है, लेकिन रिलेटिव टू फॉस्फोरस कम है, उसमें थोड़ा गैसियस कंपोनेंट भी आपको देखने मिलता है, लेकिन फॉस्फोरस बहुत ज्यादा आप देखिए तो सेडिमेंट्री साइकिल भी है, और साथ ही साथ main source of release of nutrients अगर आप देखें तो विदरिंग ऑफ रॉक किसमें है, तो वो फॉस्फोरस साइकिल में है। अदरवाइज सल्फर में तो वॉल्केनो भी हो जाता है। तो ये मैंने ऑलरेडी आपको कवर कराया है जब आपको PathFinder में ही Environment पढ़ाया है। क्वेश्चन नंबर 28, इनमें से कौन सा डेट्रीवोर है? तो आपको बहुत बढ़िया बढ़िया अच्छे से पढ़ाया है, आप देख सकते हैं डेट्रीवोर्स के एग्जाम्पल दिए हैं, earthworm, wood lice, crab, beetles. तो आप आसानी से ये आंसर कर सकते थे। 1 earthworm, millipedes, wood lice, sea horse, jellyfish कहां से होगा, आपको अच्छे से पढ़ाया गया है। तो answer is C. Next question है दोस्तों, कॉमन कार्बन मेट्रिक यूएनईपी के द्वारा सपोर्ट की गई है, तो ये किसके लिए है? तो ये अगर आप देखें तो green house gas emissions from building operation के लिए है। तो 29 का answer is A, assessing the carbon footprint of building operations around the world. Next question दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 30, इनमें से कौन-कौन से सिम्बायोटिक रिलेशनशिप करवाने में सक्षम है? तो सिनिडारियंस की बात करें तो कोरल पॉलिप्स आपको पढ़ाया है, वैसे ही आप बात करें फंगी तो माइकोरिजा, ये देखिए यहां पर आपको पढ़ाया है। तो माइकोरिजा शायद मैंने PathFinder में नहीं, ये मैंने आपको अपने जो Unacademy प्लेटफॉर्म पे बैच कोर्स है वहां पर पढ़ाया है, एंड PathFinder पे भी पढ़ाया है, लेकिन अलग तरीके से सिम्बायोसिस पढ़ाते टाइम नहीं, बाद में कभी पढ़ाया होगा। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं। तो सिनिडारियंस एंड फंगी तो मैंने बताया है, बाकी प्रोटोजोआ की बात करें, लेकिन म्यूचुअलिज्म के टाइम आपको बताया है कई प्रकार के जीव होते हैं, म्यूचुअलिज्म Pathfinder पे ही पढ़ाया है, तब आपको बताया कई प्रकार के जीव होते हैं जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप करने में सक्षम होते हैं, और अलग-अलग एग्जाम्पल से पढ़ाया था। तो प्रोटोजोआ भी अगर आप देखें तो वो भी सिम्बायोटिक रिलेशनशिप कर लेती है, किसके साथ? तो वो कर लेती है, आप अगर देखें तो दीमक के साथ, तो उसके साथ प्रोटोजोआ भी उसके, अ, शरीर में आप देखें तो रहती है, एंड इस प्रकार से वो भी सिम्बायोटिक रिलेशनशिप करती है। तो आंसर इज डी, 1, 2 एंड 3। तो दोस्तों ये Environment के क्वेश्चंस थे जो कि मैंने आपको बता दिए, क्वेश्चन नंबर 16 टू 30। तो ये 15 सवाल सारे के सारे हो गए। आइए कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 97 देख लेते हैं। तो इसकी बात करें तो UN Capital Development Fund and Arbor Day Foundation ने रिसेंटली हैदराबाद को रिकॉग्नाइज किया है 2020 ट्री सिटी ऑफ द वर्ल्ड। क्या ये स्टेटमेंट सही है? नहीं, ये Arbor Day Foundation and FAO ने किया है, तो स्टेटमेंट 1 गलत हो जाता है। बाकी स्टेटमेंट 2 सही है, हैदराबाद को सिलेक्ट किया गया है क्योंकि उन्होंने कमिटमेंट की है कि वो अपने अर्बन फॉरेस्ट को ग्रो करेंगे, मेंटेन करेंगे, सस्टेनेबली मैनेज करेंगे और हर साल लोगों में एक अवेयरनेस लाएंगे, सेलिब्रेट करेंगे फॉरेस्ट कंजर्वेशन को। तो अर्बन फॉरेस्ट को कंजर्व करने के लिए किया गया है। तो स्टेटमेंट 2 सही है। तो answer is D, statement 1 is not correct but statement 2 is correct. Next question है दोस्तों लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड के बारे में। तो लॉरियस अवार्ड अगर आप देखें तो इनको ऑस्कर फॉर स्पोर्ट्स कहते हैं। तो पहले गोल्फर, अमेरिकन गोल्फर अगर हम देखें टाइगर वुड्स फर्स्ट रेसिपिएंट थे इस अवार्ड के। तो 2000 में अगर आप देखें तो अमेरिकन गोल्फर टाइगर वुड्स को भी मिला था और एक महिला स्पोर्ट्स वुमेन को भी मिला था, लेकिन उनका अवार्ड बाद में ले लिया जाता है। तो इसलिए आप कह सकते हैं American golfer Tiger Woods first winner है इस अवार्ड के, बिल्कुल सही बात है। तो इसको ऑस्कर फॉर स्पोर्ट्स कहा जाता है। मर्सिडीज एंड अन्य एजेंसीज मिलके इस स्पोर्ट्स इवेंट को ऑर्गेनाइज करवाती हैं। 2020 में सचिन तेंदुलकर को मिला था, तो इस वजह से ये काफी ज्यादा न्यूज में था। तो अवार्ड अगर हम देखें तो अब तक सबसे ज्यादा क्या फार्मूला 1 प्लेयर्स को मिला है? नहीं, ऐसा नहीं है। अगर आप लिस्ट देखेंगे तो उसमें कई टेनिस प्लेयर्स हैं, कई एथलेटिक्स हैं, अ, कई अगर आप देखें तो वो एथलीट्स हैं जो कि इसमें पार्टिसिपेट किया और उनको ये अवार्ड मिला है, ग्रेटर देन फार्मूला 1 प्लेयर्स। तो स्टेटमेंट 2 गलत हो जाती है। बाकी स्टेटमेंट 3 अगर हम देखें सही बात है, रॉजर फेडरर को maximum number of times Laureus World Sports Award मिला है। तो आंसर इज सी, 1 एंड 3 ओनली।
Question number 99, thirty second summer Olympics पर आया, तो इस पर था कि official motto for this Olympic is thirty second summer Olympics का, तो वो है यूनाइटेड बाय इमोशन। तो अ न्यू वर्ल्ड नहीं है, यूनाइटेड बाय इमोशन है, तो स्टेटमेंट 1 गलत हो जाता है। बाकी स्टेटमेंट 2 देखें तो आप जाके लिस्ट ऑफ स्पोर्ट्स देख सकते हैं थर्टी सेकेंड समर ओलंपिक्स में, तो ये सारे थे, sport climbing, surfing, skateboarding, karate, baseball, ये सब इसमें थे। तो answer is B, 2 only. And finally question number 100, ICC world test championship. तो फाइनलिस्ट, क्या ये नंबर ऑफ मैचेस जो जीते हैं उसके आधार पर डिसाइड हुए थे? नहीं, क्योंकि बहुत सारे स्पोर्ट्स इवेंट हो नहीं पाए, तो अलग-अलग टीम अलग-अलग नंबर ऑफ गेम्स खेली, तो इसीलिए percentage of points earned from the contested matches, जितना मैच खेला उसमें कितना पॉइंट मिला उसके परसेंटेज के आधार पे टेबल डिसाइड की गई। तो स्टेटमेंट 1 क्या हो जाता है? गलत हो जाता है। Number of matches they won, ऐसा नहीं है, इंडिया ने तो बस 12 ही मैच जीते हैं, इंग्लैंड ने तो ट्वेंटी, इंग्लैंड की अगर हम बात करें तो उसने तो 11 मैच जीते हैं। ये जो डब्ल्यू आपको दिखा रहा हूं दिस इज 1, तो जूम करके दिखाता हूं, ये देखिए इंडिया की बात करें दोस्तों तो इंडिया ने 12 जीते थे, इंग्लैंड ने 11 जीते थे, तो नंबर ऑफ मैचेस 1 नहीं है क्राइटेरिया, परसेंटेज है। बाकी न्यूजीलैंड इंग्लैंड के अहेड थी क्योंकि उसने ज्यादा मैचेस कंपेयर टू इंग्लैंड जीते, ऐसा नहीं है, इंग्लैंड ने तो बस 7 मैच जीते, इंग्लैंड ने तो 11 गेम जीते, 11 मैच जीते, तो इसलिए न्यूजीलैंड अहेड इसीलिए थी क्योंकि परसेंटेज ऑफ पॉइंट्स उनका ग्रेटर है। 11 में 7 जीते हैं, इंग्लैंड ने 21 में 11 जीते हैं, तो इसीलिए न्यूजीलैंड अगर आप देखें तो वो अहेड थी। तो answer is D, neither 1 nor 2। तो दोस्तों आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई हो और आपके बहुत सारे आंसर सही हो। Pathfinder में आपने देखा एनवायरनमेंट कवर किया, उससे कितने क्वेश्चन आए हैं एज इट इज हूबहू उठ के आए हैं, तो उन वीडियोस को जरूर देखें, अगले साल भी आएंगे। तो जब भी Unacademy आए यूज द कोड KC10, क्योंकि जब आप ये कोड यूज करेंगे तो सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलता, आपको बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी, हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे, और जो मेरी गाइडेंस है वो सारे सब्जेक्ट्स ऑफ जीएस ऐसे ज्योग्राफी ऑप्शनल को कवर करती है। Unacademy इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, Unacademy लर्नर्स आप देख सकते हैं 169 प्लस लर्नर्स हैं और उन्होंने बहुत जबरदस्त परफॉर्म किया है। तो हमारे लाइव मेंटरिंग प्लेटफॉर्म है जिसका आप हिस्सा बन सकते हैं, रेज हैंड फीचर है, आइकनिक एंड प्लस कोर्सेज हैं, तो दोस्तों इनका हिस्सा बने। एंड प्लस कोर्सेज आप देख सकते हैं, 2 साल की सब्सक्रिप्शन की कीमत है चौसठ हजार आठ सौ रुपए, 2 साल की आइकनिक की कीमत है एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए on using the code K C one zero. Optional subscription की कीमत है दोस्तों एक साल की चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए। छह अक्टूबर अठारह अक्टूबर से नए बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं, तो इनका हिस्सा आप जरूर बने। इसके सिवा दोस्तों वीकेंड current affairs बैच है जिसका, जिसमें हम बहुत ही होलिस्टिकली current affairs को कवर कर रहे हैं। लर्नर्स जर्नी भी कवर हो रही है, तो आप देख सकते हैं दो हज़ार बाईस दो हज़ार तेईस जब भी आप एग्जाम देने वाले हैं तो पहले सात महीने आपको क्या पढ़ना है, तो आपको पूरा होलिस्टिकली Prelims मेंस दोनों की तैयारी करवाएंगे। नेक्स्ट टू मंथ्स बस Prelims के लिए, और फिर जब आप Prelims देके आएंगे तो आपके मेंस के बैच स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे मिशन ए I R one mains batch हमने अभी स्टार्ट कर दिया है। तो दोस्तों लर्नर्स जर्नी दो हज़ार तेईस के लिए भी ऐसे ही डिसाइडेड है। यूपीएससी ज्योग्राफी कॉम्बैट है, इसका हिस्सा बने एंड Unacademy सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। Thank you so much for joining. Have a great day and let's crack it.